सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं विवेक शाही और आप देख रहे हैं Prime TV. आज के इस खास कार्यक्रम में हम आपको बताएंगे कि आम जनता राहुल गांधी के मुद्दे पे क्या सोचती है। राहुल गांधी को चार साल पुराने एक मानहानि के मामले में सूरत की कोर्ट ने दो साल की सज़ा सुनाई है। इसके बाद उनकी संसद की सदस्यता को अयोग्य कर अयोग्य कर दिया गया है, अयोग्य साबित करते हुए रद्द कर दिया गया है। राहुल गांधी पे हुई इस कार्रवाई के बाद जब उनकी सदस्यता खत्म कर दी गई, कांग्रेस पार्टी कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक विरोध प्रदर्शन कर रही है। कल राजधानी लखनऊ में भी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया। आज राहुल गांधी ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया है और क्या कहना है लखनऊ की जनता का, इस मुद्दे पे हम लखनऊ की जनता की राय लेने पहुंचे हैं। इस समय हम शर्मा चाय की दुकान के पास हैं, आम जनों से बातचीत करेंगे कि किस तरीके से वो इस मुद्दे को देखते हैं। राहुल गांधी की संसद की सदस्यता जो है वो समाप्त कर दी गई है। हमारे साथ कुछ लोग जुड़े हैं। क्या नाम है सर आपका?
है हरिओम मेहता।
आपने जाना होगा कि राहुल गांधी की सदस्यता जो है रद्द कर दी गई है, किस प्रकार से आप इस चीज़ को देखते हैं?
भाई ठीक किया गया ये, इनके बयान ही अनसंट आते हैं सब।
तो अब अयोग्य साबित हो चुके हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि छः साल तक वो चुनाव भी नहीं लड़ सकते हैं।
हाँ बिल्कुल सज़ा सही दी गई है। भाई आप उल्टा सीधा काहे बोल रहे किसी बिरादरी के लिए भाई? जब सब बिरादरियों को ये कहा गया कि इनके खिलाफ ये ना बोलिए, आप शेड्यूल कास्ट वो ये नहीं कहते, पंडित ये नहीं कहते, तो मोदी यहाँ चोर कैसे हो गया भाई? सब मोदी चोर हो गए क्या हिंदुस्तान के? हम मान लीजिए मोदी है तो हम भी चोर हैं, इसका मतलब ये मोदी है ये भी चोर है, तो ऐसा थोड़ा बयान दिया जाता है किसी बिरादरी पे आप ऐसा कर रहे हैं आप।
कांग्रेस पार्टी लगातार कह रही है कि ये लोकतंत्र की हत्या है और सूरत कोर्ट ने सरकार के दबाव में ये फैसला दिया।
नहीं, सरकार के दबाव चलता तो सब बरी ना हो जाते। इंदिरा गांधी का चुनाव क्यों अवैध हो जाता भाई? कोर्ट कोर्ट है, ये हमारी सुनेगा कोर्ट, वो तो बयान देखता है, सबूत देखता है, जो हुआ ठीक हुआ।
हमारे साथ कुछ और भी लोग हैं, हम उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से वो देखते हैं राहुल गांधी की जो सदस्यता खत्म हुई है, वो आम जनमानस क्या सोचता है इस पे। क्या नाम है सर आपका?
सुधीन्द्र वाजपेयी।
राहुल गांधी की संसद की सदस्यता जो है वो समाप्त कर दी गई है, रद्द हो गई है। केरल के वायनाड से वो सांसद थे, क्या कुछ कहना है आपका इस पे?
हमारा कहना बिल्कुल सही हुआ है और ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। उनको जो है देश में राजनीति करने का जो है कोई हक ही नहीं रहा है हमारे हिसाब से। जो आदमी जनता का लोक सेवक बनना चाहता है और वो इस तरीके की बातें करें तो ये बहुत ही अशोभनीय है। इसलिए उनकी सदस्यता बहुत सही रद्द हुई है और जो आप अभी इनसे कह रहे थे कि वो सरकार का कोई दबाव है, तो सरकार का जिस दिन दबाव हो जाता तो उस दिन तो वो तो देश में भी ना रह पाते, बाहर चले जाते। उनके साथ जो हुआ बहुत सही हुआ और उनको आगे जमानत भी नहीं मिलनी चाहिए। अगर कोर्ट जमानत दे देती तो मैं समझूंगा वो उनके पास सहानुभूति दिखा रही है।
वो कह रहे हैं कि लगातार कांग्रेस पार्टी इस बात पे विरोध प्रदर्शन कर रही है। कल भी राजधानी लखनऊ में विरोध प्रदर्शन किया गया और कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक तो कांग्रेस के कार्यकर्ता लगातार विरोध कर रहे हैं। कांग्रेस कह रही है कि लोकतंत्र की हत्या है, राहुल गांधी की लोकप्रियता से जो है भारतीय जनता पार्टी डरी हुई है। भारत जोड़ो यात्रा को काफ़ी समर्थन मिला था देश से, इससे वो डरी हुई है और आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए ये भारतीय जनता पार्टी की एक चाल है।
वो इसलिए कर रही है कि कहीं ये जेल न भेज दिए जाएं, ये जेल ना चले जाएं, इसलिए जेल से जाने के रोकने के लिए ये सम, मतलब सरकार पर और एक तरीके से न्यायपालिका पर भी एक दबाव बनाना चाहते हैं कि कहीं न्यायपालिका इस इस तरीके का विरोध दे करके और सहानुभूति में उनको जमानत दे दे, इसलिए ये विरोध हो रहा है और कुछ नहीं। विरोध तो गलत हो रहा है, वो तो केवल राजनीतिक रंग दिया जा रहा है, कोई विरोध नहीं, सब हवा में बात कर रहे हैं, सब बिल्कुल सही हुआ है।
लेकिन जिस प्रकार से ये बातें हो रही हैं कि अमर्यादित टिप्पणी जो है वो मोदी सरनेम पे की थी, तमाम ऐसे राजनीतिक बयान जो है अमर्यादित बयान आते रहते हैं। पिछले दिनों रामचरितमानस का भी आपने मुद्दा देखा होगा। तो क्या ये एक शुद्ध राजनीति में, एक लोकतंत्र लोकतांत्रिक देश में इस प्रकार की बयानबाजी होनी चाहिए?
नहीं, वो तो नहीं होनी चाहिए, वो तो नहीं होनी चाहिए, लेकिन एक तरीके से जो है जो भी हुआ वो सही हुआ।
और भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सर क्या नाम क्या नाम है आपका सर?
R D Mehta.
Mehta जी, ये बताइए कि जिस प्रकार से आ, देखा गया है कि राहुल गांधी की सदस्यता जो है वो रद्द हो चुकी है, किस प्रकार से आप देखते हैं इन चीज़ों को?
देखिए, आपने गलत बोला, उसी के हिसाब से न्याय ने अपना जजमेंट दिया और आप किसी के खिलाफ इस अशोभनीय टिप्पणी करेंगे तो उसका फल कोर्ट देगा। हम तो हम तो जनता है, हम लोग को तो इससे कोई नहीं, लेकिन कोर्ट का मामला कोर्ट जाने।
लगातार कांग्रेस ये कह रही है कि राहुल गांधी की बढ़ती लोकप्रियता से भारतीय जनता पार्टी डरी हुई है और ये एक चाल है राहुल गांधी के खिलाफ।
नहीं तो आप ही जानते हैं उत्तर प्रदेश में या हिंदुस्तान में कांग्रेस कहाँ खड़ी है। अभी तीन राज्यों में चुनाव हुआ, वहाँ कहीं कांग्रेस नहीं है, और उत्तर प्रदेश में दो सीटें हैं, तो कहाँ का वो उन डरी हुई है। डरे तो वो हैं जो इंग्लैंड में जाकर हिंदुस्तान की बुराई करते हैं, माइक बंद हो जाता है, बोलने नहीं दिया जाता है, है ना। और इसी तरीके अभद्र वो बोलना, हमारे देश की बुराई बाहर करना, ये अच्छी बात नहीं है। हमारे घर के अंदर आप बात कीजिए, घर की बात घर के अंदर कीजिए, बाहर क्यों करते जा रहे? और उस उस अंग्रेज़ों से जो हम जिनके गुलाम रहे, जो दो सौ राज किया, दो सौ साल राज किया हम पे, हम उन्हीं के साथ आके कह रहे हैं कि साहब हमारे यहाँ ये है।
आपने भी जिक्र किया कि वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में जाके जो है वो देश की छवि खराब करने की बात कर रहे हैं, तो कांग्रेस इस मुद्दे पे कहती है कि लगातार मोदी जी विदेश जाते हैं और कहते हैं कि सत्तर सालों में भारत में कोई काम नहीं हुआ, ये सरकार काम करती, क्या इससे देश की छवि नहीं बिगड़ती?
हाँ हाँ, नहीं भाई, काम तो हो रहा है। आप देखिए काम कौन सा नहीं हो रहा है। ऑनलाइन ऑर्डर देखिए यूपी में, जो आज से दस साल पहले था क्या ये? या हाईवे बन रहे हैं, सब काम हो रहा है, एयरपोर्ट बन रहे हैं, एम्स बन रही है, और क्या चाहिए? आज आपको इलाज हो रहा है तो मैं तो प्रोग्रेस हो रही है और अच्छी प्रोग्रेस हो रही है।
लगातार कांग्रेस और तमाम विपक्षी पार्टियां ये कहती हैं कि विपक्ष की आवाज़ दबाने की कोशिश ये सरकार कर रही है, राहुल गांधी की जो सदस्यता रद्द हुई है ये भी उसी का एक हिस्सा है।
नहीं ऐसा ना, अब आप ये देखिए हमारे यहाँ कितना जहाँ भी छापे पड़ रहे हैं उनका माल तो निकल ही रहा है। कोई ऐसा बताइए जिसके छाप ना पड़ा हो, और जो गलत होगा तो उसको गलत छापा पड़ेगा ही, और वो और जो सही है वो कोर्ट जाके वो बरी हो जाएगा, उसमें कौन सी बात है। कोर्ट सबके लिए खुली है, इसलिए ऐसे कोई बात नहीं है। कोर्ट अपना काम करे, कानून अपना काम कर रहा है, इससे हम लोग को कुछ वो नहीं।
तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि जो लखनऊ की जनता है उनका साफ ये मानना है कि ये फैसला अदालत का है और अदालत जो है वो सरकार से एक अलग डिसीजन, एक अलग निर्णय, एक, एक अलग विचार रखती है। अगर अदालत ने ये फैसला दिया है तो अपनी अपनी जो है सोच समझ के आधार पे दिया है और कहीं भी जो है लखनऊ की जनता से राहुल गांधी को समर्थन मिलता अब तक तो नहीं देखा जा सकता है। हमारे साथ कुछ और लोग भी हैं, उनसे भी हम जानना चाहेंगे कि इस मुद्दे पे उनकी क्या राय है। राहुल गांधी की सदस्यता जो है वो रद्द हो चुकी है। सर पहले अपना नाम बताइए, क्या सोचते हैं आप इस पे कि राहुल गांधी की सदस्यता जो है वो रद्द हो चुकी है?
कृष्ण कुमार। ठीक नहीं हुआ है, डेमोक्रेसी के हिसाब से बिल्कुल गलत हुआ है। डेमोक्रेसी का मतलब क्या हुआ? जो आपका विरोध करेगा वो उसको जेल भेज दिया जाएगा। अगर यही चीज़ देखी जाए तो कांग्रेस के नेताओं ने और ख़ास कर बीजेपी के नेताओं ने, खास करके मोदी ने नरेंद्र उन्होंने मनमोहन सिंह के लिए यहाँ तक कह दिया था कि वो रेनकोट पहन के और दूसरे के बाथरूम में झांकते हैं। ये कितना गलत गंदा सोच है। एक प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठे आदमी ने ये सोच के कि पुराना प्रधानमंत्री जो है वो रेनकोट पहन के बाथरूम में झांकता है।
नहीं, जहाँ तक मेरी जानकारी है शायद उन्होंने ये कहा था कि वो रेनकोट पहन के बाथरूम में नहाते हैं।
हाँ नहीं, वो झांकते हैं, फिर पहले कहा फिर बाद कहा नहाते हैं। मतलब कितनी गंदी सोच है, इतनी इतनी सोच तो आप हम हम आपको भी नहीं सोच सकते। वो प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठ के आदमी इस तरह का बयान दे रहा है।
तो ये तो असल में वो प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठा आदमी उस बैकग्राउंड से नहीं आया है कि जिसको वो कुर्सी पर बैठाया जाए। बहुत ही बहुत ही कमज़ोर बैकग्राउंड से आए हैं, तो वो उनसे यही उम्मीद थी, वो वही कर रहे हैं देश के साथ।
तो इस तरीके से एक व्यक्ति का समर्थन जो है वो विपक्ष को मिल रहा है और इन्होंने कहा है साफ तौर पे कि विपक्ष को जी की जो आवाज़ है वो दबाने की कोशिश की जा रही है इन तरीकों के द्वारा और लोकतंत्र की हत्या जो है वो की जा रही है। लगातार विपक्षी पार्टियां सरकार पे सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग का आरोप लगा रही है।
हाँ हाँ, आरोप
राहुल गांधी का कहना है कि ये एक लोकतांत्रिक देश में नहीं होना चाहिए।
हाँ नहीं होना चाहिए।
लगातार कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक इस मुद्दे पर कांग्रेस के कार्यकर्ता जो है वो प्रदर्शन कर रहे हैं और समाजवादी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव हैं उन्होंने भी क्या है कि इस तरह की चीज़ें लोकतांत्रिक देश में नहीं होनी चाहिए।
हाँ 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 हाँ, नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। डेमोक्रेसी में सबको अपनी बात कहने का हक होना चाहिए, कहने का अंदाज सबका अलग अलग होता है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तो बहुत ही गंदे लफ्ज़ों में विदेश में जाके कांग्रेस की और कांग्रेसी नेताओं की आलोचना की है। उसका अगर पूरा रिकॉर्ड निकाल के देखा जाए, सब पूरा दिखलाया जाए, तो वो तो बिल्कुल ही कहीं राहुल का बयान तो उसके मुकाबले में कहीं है ही नहीं। वो तो बहुत अच्छा बयान था। राहुल तो मतलब खानदानी एक, वो इतनी छोटी सोच हो ही नहीं सकती उनकी, और यही वजह है कि उनको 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 राजनीति में फेल कर दिया है लोगों ने। तो वो असल में वो अपनी बड़ी सोच की वजह से अभी फेल दिखलाई दे रहे हैं। ये बहुत तरक्की करेंगे, बहुत आगे जाएंगे।
नहीं, लगातार कांग्रेस कह रही है कि राहुल गांधी की बढ़ती लोकप्रियता से बीजेपी डरी हुई है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये सही कह रही है। राहुल गांधी की पदयात्रा के बाद वो बीजेपी बहुत बुरी तरह से डरी हुई है, खास करके मोदी, नरेंद्र मोदी बहुत बुरी तरह से डरे हुए हैं और उनको रात में नींद भी नहीं आती। कल केजरीवाल ने बताया कि वो उनको रात में दो घंटे मुश्किल से सो पाते हैं।
नहीं, केजरीवाल जी कैसे जानते हैं मोदी जी कितना सोते हैं?
नहीं, सभी वो जानते हैं, उनके उनके जो नियरेस्ट दिल्ली में करीब करीब सभी लोग जो राजनीति में थोड़ा भी दखल रखते हैं उनके बारे में सब एक दूसरे के बारे में जानते हैं। ऐसा नहीं है, कोई बहुत बड़ा सीक्रेट नहीं है। ये बहुत सी चीज़ें होती हैं जो बिना कहे हुए ओपन सीक्रेट होता है ना, उसी तरीके से।
ये बताइए कि लगातार जो है इस पे खींचातानी चल रही है भाजपा वर्सेस कांग्रेस की, जहां पे कांग्रेस जो है लगातार मांग कर रही है कि आ, सदन में एक जांच कमेटी बैठाई जाए अडानी के मुद्दे को लेकर, मोदी अडानी के रिश्ते की बात कर रही है और इसके बाद राहुल गांधी की सदस्यता जो है वो ख़त्म हो जाती है।
बिल्कुल बैठाइए। हाँ हाँ हाँ,
तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों को एक हिसाब से जोड़ के देख रहे हैं लोग।
बिल्कुल वो जुड़ी हुई हैं। यही बात है, राहुल की सदस्यता खत्म होने का मूल कारण यही है कि अडानी से मोदी का जो रिश्ता लाइट में आया है उस पर जोर दिया जा रहा था, वही कारण है सिर्फ। बाकी मोदी जात के ऊपर बयान देना कोई ऐसी बात नहीं है। मोदी जात के ऊपर बयान देना, मोदी ने तो बहुत गंदे गंदे बयान दिए हैं।
हाँ, ये कुछ भी नहीं है।
नहीं, इस प्रकार के कई विवादित बयान जो है कांग्रेस के नेताओं ने भी दिए हैं, बाकायदा पाकिस्तान जाकर दिए हैं।
हाँ हाँ, बिल्कुल दिए हैं, बिल्कुल दिए हैं, बिल्कुल दिए हैं। समय समय पे सभी देते हैं। हिंदुस्तान की राजनीति में यही चल रहा है। खाली एक आदमी के आप पनिश कर देंगे या तो सबको निकालिए एक तरफ से। अब ये जो ईडी और इनकम टैक्स के सीबीआई के जो छापे पड़ रहे हैं वो 95 परसेंट अपोजिशन पे पड़ रहे हैं, पाँच परसेंट में। और बीजेपी का कर्नाटक का एमएल एमएलसी है, विधायक है, उसके यहाँ से आठ करोड़ रुपया मिला, उसके यहाँ न ईडी जा रहा है न इनकम टैक्स जा रहा है, और बाकी यहाँ सब सबको परेशान किया जा रहा है।
सर क्या नाम बताया आपने?
कृष्ण कुमार।
तो हमारे साथ कृष्ण कुमार जी जुड़े हुए हैं, जिन्होंने साफ तौर पे ये कहा है कि जब से राहुल गांधी ने सदन में अडानी और मोदी को लेकर बातें कही, ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जांच बैठाने की बातें कही, उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी राहुल गांधी के पीछे लगी हुई है और कहीं ना कहीं सदस्यता रद्द होने का मामला वो मानहानि का मुकदमा नहीं, बल्कि जिस प्रकार से मोदी और अडानी यानी मोदानी को लेकर कांग्रेस पार्टी लगातार विरोध कर रही थी, लगातार अपने सुर जो है वो विरोध में दर्ज करा रही थी, संसद में सदन में राहुल गांधी लगातार इस बात को उठा रहे थे, प्रधानमंत्री से अडानी की मित्रता की बात कर रहे थे, तमाम फोटो उन्होंने, तमाम दस्तावेज दिखाए थे। यही एक मेन कारण है, इनके कहने का मतलब है कि यही एक कारण है जिसकी वजह से उनकी सदस्यता रद्द हो गई है। हम कुछ और जानना चाहेंगे कि क्या कुछ विचार है उनके। शर्मा टी स्टॉल पे हम हैं, राजधानी लखनऊ का एक चौराहा है, तमाम लोग यहाँ पे आते हैं, अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं, चाय पीने आते हैं। यहाँ से लखनऊ की जनता से इस मुद्दे पे जानना चाहें कि लखनऊ की जनता इस मुद्दे को कितना जो है वो तवज्जो दे रही है, कितना जानती है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और तमाम राजनीतिक मुद्दे जो हैं यहीं के गलियारों से होकर गुजरते हैं। आ, क्या नाम है आपका?
दिनेश सिंह।
दिनेश जी, ये बताइए कि राहुल गांधी की सदस्यता जो है वो रद्द हो गई है मानहानि के एक आ, मामले में, उनको दो साल की सज़ा सुनाई है, चार साल पुराना मामला है और अब जो है वो सांसद भी नहीं रहे हैं।
ये तो कोर्ट ने उनको सज़ा सुनाई, उसके अनुसार में हुआ है। संविधान की जो प्रक्रिया है उसे चल रही है, उसी के अनुसार हुआ है उनके साथ।
लेकिन लगातार कांग्रेस पार्टी जो है विरोध प्रदर्शन कर रही है पूरे देश में और कह रही है कि ये जो कोर्ट का फैसला सूरत कोर्ट का आया है, कहीं ना कहीं ये सरकार के दबाव में आया है।
नहीं, सरकार के दबाव में जुडिशरी तो है नहीं काम करती, जुडिशरी सब अलग है, जुडिशरी और सरकार अलग लड़ रहे हैं, तो वो कहाँ दबाव में आ जाएगी है? ये तो कहने की एक बात है बस, खाली लोग एक दूसरे पर कीचड़ उछालते हैं बस, खाली ये और बाकी कुछ नहीं। जो उनका हुआ है संविधान के अनुसार हुआ है, उनकी सदस्यता जो गई है हमको लगता है संविधान के अनुसार हुआ है।
अच्छा, ये बताइए, लगातार कांग्रेस से कह रहे कि राहुल गांधी की जो लोकप्रियता बढ़ रही थी उससे भारतीय जनता पार्टी डरी हुई थी, भारत जोड़ो यात्रा हुई, उनमें अपार समर्थन मिला, उससे बीजेपी डरी हुई है, प्रधानमंत्री मोदी डरे हुए हैं। तो आप बताइए, आपको क्या लगता है, क्या राहुल गांधी में मैच्योरिटी आई है, उनकी लोकप्रियता पहले से बढ़ी है और आम चुनाव में राहुल गांधी एक एक्स फैक्टर साबित हो सकते थे?
जो वो नारा दिया गया था कि भारत जोड़ो, तो भारत कब टूटा हुआ था? भारत टूटा कब है? वो एक मतलब इनके सहयोगी इनको ले डूब रहे हैं। भारत अब आप टूटे हुए हैं, पूरा प्रांत मतलब पूरे हिंदुस्तान क्या टूटा हुआ जोड़ने जा रहे हैं। अरे उसको तो सरदार पटेल ने ही जोड़ के दिखा दिया, ये क्या जोड़ रहे हैं? अब जोड़ने की क्षमता नहीं है। अरे इनको तो इनके ही लोग ले जा रहे हैं, डूब रहे हैं, बाकी कुछ नहीं, इनका कर्म ही डूब रहा है। संविधान अपने से चलता है, ये किसी की वो भावनाओं से नहीं चलता है, समझे आप? और दूसरी चीज़ ये है कि जो ये कह रहे हैं, ये बल्कि इस सरकार की उपलब्धियों से लोग डरे हुए हैं। जितने ईडी पीडी छापे पड़ रहे हैं तो ये सब इकट्ठे जाने वाले हैं धीरे धीरे जेल करके, तो इसीलिए सब इकट्ठे हो रहे हैं ये, बस और कुछ नहीं कहना।
आपने कहा कि सरकार की उपलब्धियों से कांग्रेस पार्टी डरी हुई है, तो आज 25 मार्च को योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल का एक साल पूरा हुआ है, कैसे देखते हैं एक साल के इस कार्यकाल को?
जी जी। ये एक साल के कार्यकाल को, बल्कि इनके छः साल के कार्यकाल को जितना अच्छा देखा हम लोगों ने, थाने में इतनी दलाली होती थी, कहीं किसी की हिम्मत नहीं है दलाली करने की, है? और जिन जो लोग सिफारिश लेके जाते थे गलत सलत उनकी सुन ली जाती थी, इसमें सुनी नहीं जा रही, वही सब इकट्ठे इधर उधर कर रहे हैं। बाकी तो विकास हमको लगता है जो गांव स्तर पे और सड़क स्तर पे, ब्रिज स्तर पे, और जो मतलब पहले ये अनाज बांटा जाता था वहीं बंट जाता था, क्या नाम ब्लॉक पे, यहाँ लोगों को मिल रहा है, इससे लोग घबराए हुए हैं। हमको लगता है इससे लोग घबराए हुए हैं। हाँ, इसको तोड़ पाना असंभव है। 2024 में भी इन्हीं की सरकार बनेगी और ये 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 इनके साथ वही वोट थे जो पहले हैं, वही आदमी चाहे हल्ला मचाओ चाहे गुल्ला मचाओ।
अच्छा, तमाम विपक्षी पार्टियां जो हैं वो राहुल गांधी को समर्थन दे रही हैं। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी कहा है कि ये कार्रवाई गलत है और लोकतंत्र के खिलाफ है। कांग्रेस लगातार इस इस बात इस बात को लेकर प्रदर्शन कर रही है। आज राहुल गांधी ने भी दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। तो किस तरीके से जो है आ, सरकारी मशीनों का दुरुपयोग भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार पे लगा हुआ है, तमाम विपक्षी पार्टियां एक हो रही हैं, तो कैसे 24 का चुनाव जो है पार लगाएगी बीजेपी?
भाई जब ये विपक्ष में थे, जब इनकी सरकार होती है तो ये मनमाने ढंग से काम करते हैं और वही ये मतलब इनको लगा रहे हैं आरोप, अपने दूसरे के ऊपर लगा रहे हैं, बाकी ऐसा कुछ नहीं है। ये सब लोग जो है इकट्ठे हो रहे हैं कि हमारे ऊपर भी ऐसी आफत नहीं आ जाए, इसलिए इकट्ठे हो रहे हैं। कहीं न कहीं सब कुछ न कुछ घपला किए हुए हैं, इसलिए डरे हुए हैं।
इस प्रकार से आप देख रहे हैं कि लखनऊ की जनता जो है इस मुद्दे में काफ़ी इंटरेस्ट ले रही है और अपने तरीके से वो इस अपनी बात जो है अपने विचारों को रख रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि राहुल गांधी की जो सदस्यता रद्द हुई है वो बिल्कुल ठीक है, ऊट पटांग बातें वो पहले से भी करते आए हैं, विदेशों में जाकर भी भारत की छवि जो है बदनाम करने की कोशिश की है। वहीं कुछ लोगों ने उनको समर्थन भी दिया और कहा है कि विपक्ष को तोड़ने की ये साजिश की जा रही है। हमारे साथ कुछ और लोग भी हैं, उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे, जानेंगे कि क्या उनकी राय है। क्या नाम है सर आप?
विजय ठकराल।
विजय ठकराल जी, ये बताइए कि राहुल गांधी की सदस्यता जो है वो रद्द हो गई है। सूरत कोर्ट ने उनको एक मानहानि के मुकदमे में दो साल का दोषी पाया है, इसके बाद उनकी सदस्यता को रद्द कर दिया है। किस प्रकार से आप इसको देखते हैं?
देखिए, कानून अपना काम किया है, उन्हें मौका था, वो पिटीशन कर सकते थे, अपर में जा सकते थे, एक दिन का टाइम था उनके पास, उन्होंने अप्लाई नहीं किया तो ये उनकी गलती है ना, इसमें कानून का क्या दोष है? कानून तो अपना काम कर रहा है ना। जो केस था तो उसकी पैरवी करते हैं, अगर उनके वकीलों ने काम नहीं किया है, उनकी पार्टी ने उन्हें सपोर्ट नहीं किया, तो जनता से क्यों उम्मीद करते हैं?
जैसे राजनीति में जनता जो है वो सबसे बड़ी होती है, वही चुनती है, वही जो है गद्दी से उतार देती है। आने वाले समय में लोकसभा का चुनाव है, उत्तर प्रदेश से लेकर कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक कांग्रेस की पार्टी प्रदर्शन लगातार कर रही है और कह रहे कि विपक्ष की आवाज़ को दबाने की ये साजिश है। राहुल गांधी की लोकप्रियता से बीजेपी डरी हुई है। तमाम तरह के बड़े वादे जो है अपने नेता के समर्थन में कांग्रेस के पा, पार्टी कार्यकर्ता कर रहे हैं।
जनता चुनती है सांसद को, इसलिए चुनती है कि वो अपने देश की बढ़ाई करे, ना कि बुराई करे बाहर विदेशों में जाके। और इसमें जनता ने तो एक अच्छे इंसान को चुना, अगर वो जल कल के जाके मर्डर कर देगा तो उसकी गारंटी क्या जनता की है क्या? तो उसके लिए छोड़ दे। अब वो उन्होंने क्राइम किया है, अगर मान लीजिए वो किसी के बारे में बोल रहे हैं, ठीक है, अब कानून की नज़र में वो क्राइम है तभी तो सज़ा दी है ना। जनता ने थोड़ा ना कहा कि सज़ा दे दो, कानून ने सज़ा दी है ना, ना किसी पार्टी ने दी है। तो जब पार्टी और कानून, कानून सबसे बड़ा है ना, तो उसको पैरवी करेंगे ना। उसमें जनता या कोई पार्टी या विपक्ष कहाँ से आ जाता है? आप क्राइम नहीं करेंगे तो आपको कोई थोड़ा ना कानून पकड़ लेगा, तो आपको पैरवी करनी पड़ेगी ना उस चीज़ के लिए। तो ये डिपेंड करता है कानूनी व्यवस्था के ऊपर। तो संविधान सबसे बड़ा है, तो संविधान की बात माननी चाहिए उनको।
आने वाले समय में लोकसभा का चुनाव है और ऐसे में राहुल गांधी की सदस्यता रद्द हो गई है, वो अगले छः सालों तक चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे। तो आ, किस प्रकार से देखते हैं ये, क्योंकि लगातार कांग्रेस ये कह रही है कि ये एक चाल है भारतीय जनता पार्टी की ताकि लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी कोई भूमिका न निभा सके, क्योंकि राहुल गांधी की लोकप्रियता बढ़ रही है और बीजेपी डरी हुई है इससे।
जहाँ तक मेरी नॉलेज है कानून के बारे में थोड़ी बहुत, तो मुझे लगता है उन्हें एक महीने का टाइम दिया गया है अपर कोर्ट में अप्लाई करने के लिए। वो हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं, फिर वो सुप्रीम कोर्ट में कर सकते हैं। अब वो एक मुद्दा खुद ही बना रहे हैं कि देखो हम कुछ नहीं कर रहे हैं, एक आप दयनीय स्थिति में खुद ही अपने आप को पेश कर रहे हैं, तो राजनीति करते रहें। उनको तो मौका दिया हुआ है ना। कानून तो हमारा इतना लचर है इस मामले में कि हर चीज़ को आप मर्डर भी करके आ जाओगे तो भी आपको सज़ा नहीं होती इतनी जल्दी। तो ये तो अभी छोटा सा क्राइम किया है इन्होंने, तो मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ है, ये तो सिर्फ राजनीति स्टंट है।
तो इस तरीके से देखा आपने कि हमने जनता के बीच जाकर राहुल गांधी की सदस्यता का मुद्दा उठाया और जनता से बातचीत करके जाननी चाहिए कि वो इस मुद्दे पे क्या सोचती हैं। लखनऊ की जनता दो टूक राय में अपना जवाब बताती है। कुछ लोगों ने राहुल गांधी का समर्थन किया और कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार, नरेंद्र मोदी सरकार विपक्षियों को दबाने की कवायद कर रही है और ये एक लोकतंत्र की हत्या है। अगर विपक्ष ही नहीं रहेगा तो सरकार तानाशाह हो जाएगी। वहीं कुछ लोग rahul gandhi के इस मुद्दे पर साफ तौर पर कहते हैं कि ये मामला कोर्ट का है और सरकार से इसका लेना देना कोई भी नहीं है। अगर कोई किसी भी व्यक्ति, जाति, धर्म, संप्रदाय के प्रति इस प्रकार की अमर्यादित टिप्पणी करेगा तो उसको सज़ा होनी चाहिए और इस प्रकार की सज़ा से, ऐसी सज़ा से एक नज़ीर बनेगी ताकि आने वाले समय में कोई भी बड़ा नेता या राजनेता इस प्रकार की अमर्यादित टिप्पणी करने से बचेगा। लखनऊ से विवेक शाही, prime tv lucknow.
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।